जय भोलेनाथ। भोलेनाथ की कृपा पाने के लिए हर महीने के कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि यानी तेरहवें दिन प्रदोष व्रत रखे जाते हैं। और आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हैं भादो महीने के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाले प्रदोष व्रत के बारे में। Pradosh vrat kab hai, प्रदोष काल का समय इस दिन क्या रहेगा और आप जानेंगे पूजा विधि और मंत्रों के बारे में। इससे पहले मैं आप सभी को बता दूं, हमारे इस चैनल पर हर दिन पौराणिक कथाएं सुनाई जाती हैं। सुबह के समय यदि आप इन कथाओं को सुनना चाहें तो आप जरूर सुनिएगा। जब भी त्रयोदशी तिथि दो दिन तक होती है तो ऐसे में लोग अक्सर व्रत रखने को लेकर बहुत ज़्यादा असमंजस में होते हैं कि व्रत किस दिन रखना चाहिए। तो देखिए, जिस तिथि में हमें प्रदोष काल का समय पूरी तरह से प्राप्त होता हो उसी तिथि में प्रदोष व्रत रखना चाहिए, क्योंकि इस व्रत में जो मुख्य पूजा होती है वो प्रदोष काल के समय की जाती है। इसलिए आपको प्रदोष काल के मुहूर्त को ध्यान में रखकर ही व्रत रखना चाहिए। इस बार का प्रदोष व्रत रहेगा 27 सितंबर बुधवार को और बुधवार को पड़ने वाला प्रदोष बुध प्रदोष व्रत कहलाता है। इस दिन आप सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर पूरे घर में गंगा जल छिड़कें और हाथ में जल या पुष्प लेकर व्रत रखने का संकल्प लें। इस व्रत को दो तरह से आप रख सकते हैं, एक तो निराहार और निर्जल रहकर, दूसरा फलाहार ग्रहण करके और भरपूर मात्रा में जल का सेवन करके। त्रयोदशी तिथि प्रारंभ होगी 27 सितंबर बुधवार को एक बजकर छियालीस ए एम से देखा जाए तो मंगलवार की मध्यरात्रि का ये समय होगा और 27 सितंबर बुधवार की रात को ही दस बजकर उन्नीस मिनट पर तिथि समाप्त हो जाएगी। यानी 27 सितंबर बुधवार को सुबह से लेकर रात तक पूरा दिन त्रयोदशी तिथि रहने वाली है। अब जानिए इस दिन रहने वाले शुभ मुहूर्त के बारे में। सूर्योदय सुबह छह बजकर बीस मिनट पर, सूर्यास्त शाम छह बजकर पंद्रह मिनट पर होगा। ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा सुबह चार बजकर चौवालीस मिनट से पाँच बजकर बत्तीस मिनट तक। ब्रह्म मुहूर्त के समय में यदि सुबह की पूजा की जाए, मंत्रों का जाप किया जाए तो बहुत जल्दी फलित होता है। राहु काल का समय दोपहर बारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक रहेगा और राहु काल के समय को अशुभ मुहूर्तों में गिना जाता है। इस दिन प्रदोष काल का समय रहेगा शाम साढ़े पाँच बजे से लेकर सात बजे तक। आपको ध्यान रखना है कि प्रदोष व्रत में शाम को प्रदोष काल में ही पूजा करनी चाहिए। हो सके तो आसपास शिव मंदिर में जाकर पूजा करें, नहीं तो आप घर पर भी पूजा इस समय कर सकते हैं। और इस समय के बाद से यानी प्रदोष काल की पूजा करने के बाद से आप किसी भी समय अपना उपवास खोल सकते हैं। भोलेनाथ बहुत ही दयालु हैं, इसलिए उन्हें भोलेनाथ कहा जाता है और अपने भक्तों की बहुत ही कम भक्ति से बहुत जल्दी बहुत आसानी से प्रसन्न भी हो जाते हैं। इसलिए जो भक्त भोलेनाथ की कृपा पाना चाहते हो उन्हें महीने में पड़ने वाले दोनों ही प्रदोष व्रतों को रखना चाहिए। पहली बार यदि आप व्रत प्रारंभ कर रहे हैं तो कितनी संख्या में आपको व्रत रखने हैं इसका संकल्प आपको पहले व्रत में लेना चाहिए। सोलह की संख्या में आप प्रदोष व्रत रख सकते हैं, तेरह की संख्या में आप रख सकते हैं। व्रतों की संख्या पूरी हो जाने के बाद उद्यापन जरूर करना चाहिए।
प्रदोष व्रत रखने के लिए सुबह जल्दी उठकर स्नान करके संकल्प लेकर व्रत प्रारंभ करें। सुबह की पूजा आप बिल्कुल साधारण तरीके से कर सकते हैं। दिन भर उपवास रखें और शाम को प्रदोष काल के समय से पहले एक बार फिर से स्नान आदि से निवृत्त हो जाएं, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें। सफ़ेद या फिर हल्के हरे रंग के वस्त्र आज के दिन आपको पहनने चाहिए। और इसके बाद हो सके तो आसपास मंदिर में जाकर शिवलिंग की पूजा करें। एक लोटा जल शिवलिंग पर अर्पित करें, हरे साबुत मूंग अर्पित करें, पूरे शिव परिवार की पूजा करें, धूप दीप जलाएं और चंदन का तिलक भगवान को अर्पित करें। शिव मंत्र का जाप करें। ओम नमः शिवाय मंत्र सबसे चमत्कारी, सबसे शक्तिशाली मंत्र है। किसी भी मंत्र को यदि सच्चे मन से जपा जाए तो वह मंत्र जल्दी फलित होता है। और व्रत की कथा पढ़े सुने। भगवान को शाम के समय साबुत चावल से बनी खीर का भोग लगाना चाहिए। किसी भी पूजा में टूटे हुए चावलों का प्रयोग नहीं किया जाता है, चाहे वो अक्षत के रूप में हो या भोग के रूप में। तो आप खीर का भोग लगाएं। खीर के अलावा आप पंचामृत का या फिर फलों के रस का भोग भी भगवान को अर्पित कर सकते हैं। उसी से अपना उपवास खोल सकते हैं। किसी भी व्रत में व्रत की कथा सबसे महत्वपूर्ण होती है। बिना व्रत की कथा पढ़े या सुने व्रत अधूरा रहता है, तो आपको व्रत की कथा जरूर पढ़नी या सुननी चाहिए। ये सारी पूजा आप अपने घर पर भी कर सकते हैं यदि आसपास मंदिर जाना संभव ना हो। आज के दिन पूरे शिव परिवार की पूजा करने के साथ ही भगवान शिव के कुछ विशेष मंत्रों का जाप जरूर करना चाहिए। ये मंत्र है ओम नमः शिवाय, ओम हराय नमः, ओम महेश्वराय नमः, ओम शंभवे नमः, ओम शूलपाणये नमः, ओम पिनाक वृषे नमः और ओम पशुपते नमः। माता पार्वती को सिंदूर अर्पित करें, सुहाग की सामग्री अर्पित करें। आपकी जो भी मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए आप प्रार्थना करें। ये थी आज की वीडियो। कथा सुनने के लिए आप हमारे चैनल पर अगली वीडियो को जरूर देखिएगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा।